आज हम देखेंगे CSRINK के 30 Hiding Places बर्मूदा में इस घर में आपको scoping करना है और यहाँ पे आप लोग को बंदा भी fire कर सकते हो नहीं तो अगर आपको zone hit करता है तो एक और काम कर सकते हो सामने जीप लाइन दिख रहा है इस जीप लाइन के उपर आपको jump करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है scoping करो and फिर देखो guys एक छोटा हट देखर guys इसमें आजाओ ठीक है जैसे अब भी देखो मैंने jump किया आगया अब यहाँ से भी आप लोग बंदा को scoping करके fire करके खतम कर सकते हो तो यह trick एक बहुत कमाल का trick है आप लोग इस सो follow कर सकते हो hiding place number 29 तो 29 number hiding place आप लोग का CPR का map में ही मिलेगा आपको करना क्या है इस yellow वाली crane में आना है यहाँ पे आपको दो glue आल ऐसे करके लगाना है जैसे मैंने लगा ध्यान रखना का है यहाँ पे jump करते वाग गिरना नहीं है यहाँ पे आपको zone भी hit कर सकता है इसलिए थोड़ा जल्दी करो और यहाँ पे आप लोग तच्विया केरिटर लेकर आना ही आना और उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पे जल्दी से आपको sprint करना है move करते जाओ आगे की तरफ और यहाँ पे जो आप लोग का घर था यहाँ पे आप लोग स्पॉन हुए तो ना यहीं पे आप लोग को jump करना है और उसके बाद आप लोग को जल्दी से यहाँ पे अगर आपके आलोग लेक खेल रहा है तच्विया लेक खेल रहा है तो यहाँ पे heal भी कर सकते हो मेड़ी मार के और यहाँ से आप लोग बंदा खटम करो यहाँ पे देखो गाईस यहाँ से आके आप इजली एटू जेट प्लेयर को भी खटम कर सकते हो हाँ प्लेस नमबर 28 तो 28 नमबर हाँ प्लेस है अपना यहाँ पे clock tower का clock tower में जब भी आप लोग इस तरह से खेलोगे तो आपको जल्दी से यहाँ पे तटसुया दो बार यूस कर लेना है यहाँ पे जो staircase न यही कट्रीक है आप लोग देखो यहाँ से आपको डारेक्ट जम करना है एक चोटू सा hat में यहाँ पे आपको बैट जरा है आपको पता नहीं गाईस यहाँ पे zone बनता है यहाँ सच बोलता हूँ यहाँ बहुत देर तक zone रहता बहुत जादा देर तक कम सबर्ड़ मीट तक कम सा मू जोन तो रहेगा यहाँ पे तो आप लोग देखो यहाँ बंदा को एक यहाँ दो बंदा को किलियर करना कम सब दो बंदा को किलियर करना यहां से देखो कितना आप advantage support देशगाँ अपर हैं फिलेस नमबर 27 ओके तो यह हैं प्लेस 27 क्लोक तावर क इस end से होगा तो आप लोग जब भी clock tower खेलोगे बर्मुदा मैप में तो आपको एक glowal लेकि आना है और यहाँ पर लगा देना जैसे मैंने इस और से लगा है आपको क्या करना है इस glowal को नीचे थोड़ा लगाना है और यहाँ पर आप लोग देखो मैंने जम करकी यहाँ पर बैट कि आप लोग ना एनिमी को खतम कर से तो एनिमी आपको देख भी नहीं पाएगा बस धियान रिना आप लोग डेमेज मत रहना एनमी देख पाएगा नहीं ना गास बस मेरा बाल दिख रहा है थोड़ा बहुत एक तो benefit बहुत मिलता है आपको कि यहां से आप easily एनमी को knockout कर सेकत हो बहुत सरे प्लेयर यहाँ पर क्याम करके खेलता भी है और यह trick यूज़ कर रहा है यहां पर देखो guys आपको scoping करना है and देखो मैंने जैसे glue लगाया थोड़ा staircase के पास ही लगाना ठीक है वो लक्री वला जो staircase था उसके थोड़ा पास में लगाना अब यहां से आपना easily जो भी रीम नाम का प्लेयर है बहुत सरे प्लेयर यहां पर ड्रॉप को लूट में भी आता है और बहुत सरे प्लेयर दूर दूर से मारता है तो इनको नजर भी आप रख सकते हो यहां पर अपने टीम मेट को support दो और आप easily master grind master भी push कर सकते हो तो यह भी अपना रीम नाम का trick है रीम नाम का अगर इस और से आता है आपका game देखो यहां पर चालू करते हैं आपको यहां पर भी staircase मिलता है वो भी लकरी का तो इस और से भी आपको कुछ इस तरफ से आपको लगा देना जैसे मैंने लगा यह hiding place का आप लोग देखो कितनी आराम से आप मार सकते हो बंदे को फोली वर्किंग है अपना रीम नाम का है और यह भी इसी स्टार्ट से होता है इसी राउंड से स्टार्ट होगा आप लोग देखो इस एंड से अगर आता है तो आपको एक और बीच में घर मिलता है इस व आप रखना तो यहां पर थोड़ा से आप रखना बाकी देखो यहां पर आप लोग आ जाओगे कितनी अच्छी तरह से आप एनमी को डिफीट कर सकते हों है कि नहीं यहां पर कोई टीम मेट का जरूत नहीं है बस दो ग्लूवाल का रिक्वारेड आप इसी फोलो कर सकते है हाइडिंग प्लेस नमबर 23 तो यह हाइडिंग प्लेस अपना मार्स इलेक्ट्रिक का है जब भी अगर इस एंड से खेलोगे तो आपको करना कुछ नहीं आपको जल्दी से राइट हैंड साइड में चला जाना वो भी तच्छुया मार्क है यहां पर जरूत परेगा आपको ततच्वेया क्यरेटर का काम का क्यरेटर और है और विषय पर आपको फालेंग प्लेस कर रहे हो तो मैं आपको बोलूँका टतच्वेया लेने यह को इसके यह यहाइड ज़ल्दी से खतम कर सकते हैंड से तो आप लोग देखो इजली आप लोग एनमी को यहां से टपका सकते हो ठीक है तो यह बहुत ही सुन्दर सा ट्रिक था आप सभी के लिए आप इसको फ्रेंटी टू दोस्तों आपको पता है मार्स एलेक्ट्रिक जो राउंड खेलता हो यहां पे चोटा-चोटा से आप लोग लेकिन फ्री फाइर यहां पर चरने का जगा जो खतम कर दिया मुझे बहुत बुरा लगा लेकिन कोई बात नहीं हम लोग गुलुवाल एक लगाएंगे बस एक गुलुवाल का जरत पर आपको इसी तरह से आपको लगा यहां पर देखो उसके बाद स्कोपीन करना कोई भी करके आ सकतो स्कोपीन करें तो सेफ रहेगा अब देखो यहां से आप लोग यहां पर बंदर भी बैट सकतो नहीं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा ना यहां पर आप लोग सो जाओंगे अगर सो जाओंगे ना यहां से आप इसली एनिमी को पर नजर रख सकतो एनिमी आप उनको वीजिबल नहीं होगा ठीक है लेकिन आप उनको एजिली खतम कर सकते हो अपनी गन से देखो इस बहुत अच्छा ट्रीक है यह लिए प्लेस नमबर 21 तो मार्स इलेक्ट्रिक का कभी भी राउंड अगर इस एंड से स्टार्ट होगा तो आपको करना कुछ नहीं ले करों कर लेके आनड़ी है यहां से आपको बस रूग जाना थोड़ा देर के लिए देखना बहुत सब्लेब यहां पर हाइड करता है आपको उनको बस किलीर करते जाना है यहां से अगर आप दोव प्लेयर भी आजाओंगे ना एन्मि का तीन प्लेयर खतम हो जाए फिशारी तो आपको ने कर देगा उसके बाद यहां पर आपको फोलो करके इधर वाले एक फ़ोले को भी चतम कर माले दबल हो गया या पिर सिमेंट्री हो गया सब को कगयों सब्सकत्राइब प्लेयर से नंबर 19 तो यह भी पोचीनों कर टरीक है अगर इधर से स्टार्ट होता है आपका तच्छुया मारके तो जल्दी से आप लोग इधर आजागे तो दो गुलुवाल का बस जरुत पड़ेगा और देखना गास एक कमाल का ट्रीक हो तो सबसे पहले आपको उडेन लॉग में जम करना उसके बाद फैंस मिलेगा यहाँ पर लकडी का उसमें भी आपको जम करके य नमबर 18 दोस्तों यह हाइडिंग प्लेस देखो यहाँ पर कोई गुलुवाल का जरुवत नहीं है लेफ साइड साही आपको निकल जाना पोचिनों का एंद देखो यहाँ पर आजाए जल्दी जितना होगे उतना फाइदा है क्योंकि बहुत सरा प्लेयर यहाँ से रन करते कमाल का ट्रीक है आप लोग अगर यहां से आते हो तो गाईस सबसे पेले राइट साइड से आपको तच्षूया मारके निकल जाना है एंद देखो धास यहाँ पर जितना जल्दी आपको कर सकते तो ऊपर आ जाओ मैने दो तच्षूया मारके आगया बहुत सरे प्लेयर यह तो आपको पता ही है यहां से अगर आपनोग बैट के खेलोंगे तो कम से कम थोड़ा दिर गें सही काइस 30 सेकेंड 45 सेकेंड यहां पर जोन रहता है यह तो आप एक प्लेयर को भी यहां पर नॉकाउट तो कर पाऊगे ना एक यहां दो प्लेयर को तो हां बाई यह भी के हिसाब से लगाना ठीक है। उसके बाद आपको जैसे मैं गलुवाल लगा रोओ अभी देखो यहां पे दो गलुवाल आपको एम करके लगाना है यह भास मिलत्यां घास इंट को पर जोन कर प्र जयम करना-पिर यह वाल को पर जब करना है एंड यहाँ आप लोग देखो तो लेकिन टाइम से आप लोग को बंदा खतन करें लिया रहे है नमबर 15 दोस्तों ये हाइडिंग प्लेस भी पीक है और पीक ना बहुत मेरा फेवरेट भी है आपका भी फेवरेट है और ये सबसे डेंजरेस एंड अनसीन सिक्रेट हाइडिंग प्लेस है किसी को बताना मत गश्टी अगर मैं आपको बता रहा तो करना कुछ लिए गाईस यहाँ पर आपको पता कैस इस स्टेर केस है जो टूटा हुआ है इसका ही ट्रीक है तो करना कैस सबसे पहले गलुआ लगाना साइड में एंड यहाँ पर लगडी है तो लगडी का प्लाका चुब कर लT विए अपो गड़ीन जाम कर ना चूब ओडन बोको कर फिर उसरे जाब इनीलine स्टेर केस को पर। इस स्टेर केस के ओपर आप लोग यहाँ पे नहीं फिर यहां से बहुत सारे प्लेट आता है तो यहां पे आप लोग नेट कुक करके बंदा कहतम करो यह फिर भहुत साइट ट्रीक आप यूस कर तो पीक में आपको बताता हो यहां पे आप लोग सो के बंदा को अगर लूट कर रहा ना उनको खतम कर जो लिकिन वही बात है जोन बहुत जल्दी आता है तो आपको जल्दी से करना होगा है यह एक बहुत कमाल का आपको चलते जाना आपको दिखाना नहीं है यहां पे सो रहा हो ठीगे यहां पे आपको बंदा को मारना है यहां पे आपको पता कितने सारे प्लेयर आपके क्यां करने के लिए आता है तो यहां पे पास मार्क्षवन का वैपन होगा तो कितना प्लेयर आपको नोक करो कम सेंदो नोक कर जकते हो ना तो नमबर 12 आपका सेंटो सा राउन में है तो आपको एक बार तच्छुया मार लेना है और देखो गाईस कभी अग लोग देखो गुलुवाल मैंने यहाँ पर लगाया और लेग पोकेट से आपको पांच गुलुवाल मिलता है हर एक राउन में तो इसलिए फाइदा लेग पोकेट उसके बाद आपको देखो गुलुवाल इस एंड से लगाने के बाद आप लोग पर आजाओंगे अगर आपके पास AWM होगा या फिर SKS होगा SVD होगा तो बंदा एक बार में खतम होते जागा क्योंकि याज बहुत पावरफुल वेपन अगर आपके पास होगा तो यह ट्रिक आपको हो गाइस यहापे चार चान लगा देगा तो गाइस इसलिए में यह ट्रिक भी फोलो करता हो आप भी फोलो बना है प्लेस नंबर 11 तो नंबर 11 फ्लेस आप लोग का यहापे सेंटो सा का इस एंड से स्टार्ट होता है तो सबसे पहले आपको करना क्या है देखो यहाँ से दो बार तच्छुया मार लो और दस्बिन दिखरो यही दस्बिन का कमाल का ट्रीक है यहाँ पर कोई गुलुवाल ल यहाँ कितना सांदार ट्रीक है यहाँ से बहुत से प्लेट ड्रॉप लूटने के लिए आता है कितना कमाल का ट्रीक है भाई मैं आपको बता दिया आप लोग बस फिलो करो चाहते है नंबर 10 तो नंबर 10 हाइडिंग प्लेस आपका ओफजर्वेट्री राउंड का यह भी ब यहाँ से देखो अगर एक बार अगर यहाँ से आजाओगे ना कम से कम गेरंटी बोल तो आप एक प्लेयर को नॉक आउट करी सकते हो अगर भगवान का भरोसा रहे और आपका भगवान का सिरबात रहे तो आप यहाँ से तीन बंदा भी खतम कर सकते हो वही बात रहाँ आपको बस एक गुलुवाल का जरुवत परेगा इस एंड से खेलने के लिए एक दो बार तच्फू या मार लो जैसे मैंने मारा उसके बाद दस बीन का सामने आपको पीछे से गुलुवाल लागाना ठीक है यहाँ से उसके बाद डस्बीन को पर जम करो और डायरेक्ट यहाँ पर उपर एक बार जम कर दो देखाना इस मैं किस तरह से जम किया वही से आपको जम कर दो अब यहाँ आके जितना हो से के आप डैमेज नहीं तो कील करो और एनिमी को जम करना बहुत मुस्किल हो चुका है अफर अपडेट लेकिन हम लोग ट्रिक यूज करें के यहाँ पर जम करके अपना यहाँ पर तवाई मचा देंगे देखो इस मैंने जहाँ पर दो गुल्वाल लागे इसके उपर जम कर देदे हो यहाँ पर चत के उपर आने के बाद अगर आ के मैंने लोग ट्रीक करते हो रहाँ दुप इसन से रावनत पर बहुकित करता है जितना हो सेलोड अपर एपको जरूए को रहा है लेकिन को से करताओ जितना हो से के लोड़ाट में आप लेक पोकेट का साहरा लें उसके बाद देखो कैस यहां पर राइट साइड पर आपको जंप करना है और यहां पर सो जाओ नहीं तो क्राउच करके आप बंदा को खतम करो ताकि गाइस एनमी ना यहां पर पागल हो जाब है क्या मार रहे हैं बंदा क को फोलो करो यह बहुत ज्यादा इजियस ट्रिक कोई गुलुवाल का भी जरूत नहीं पर बस तच्चुया मार के आ जाना एंड सो जाना यहां पर यह थोरा सा खंबा नहीं सोना यहां पर थोरा सा ग्राउंड नीचे तो इसलिए आपको एडवांटेज लेना है यहां पर स करते वक्त तो आप निवरे डेम पर यह ट्रिक फोलो कर सकते हैं तो सबसे पहले करना किया आपको डारेक्ट जम करना जैसे में अभी जम किया उसके बाद आपको जल्दी से तच्चुया मार के एक और बार जम करना है एंड देखो यहां पर वाटर का साइड से आपको आना यहां से आपको देखो यहां बहुत सरे प्लेयर क्यां करता है जो एनमीस होता है वही पहला रहते है जो डॉर आतायव है जो विंडो आपनों देखो गार दर्वाजा का साइड है यहां पर दर्वाज़ा लगा नहीं है लिकिन आप बोल से तो डुम ज उनको खतम करो बहु बोलूंगा ना बहुत ही मस्ट इंट्रेस्टिंग बहुत सारे प्लेर को पता ही नहीं है यह हाइडिंग प्लेस भी हो सकता है तो यहाँ पर आपको यह टुटा हुआ गार को पर जम करना उसके फ़ाइब गुलुआ के उपर एन यहाँ ट्रॉक जो है यहाँ पर रखा हुआ इसके उपर आजाना लेट जाओ लेट के आपको बंता है ना नॉक कर जाता है आप इसली एक प्लेर तो नॉक आउट निकाली से तो मैं इतना देखा बहुत से फेर यूज करें यह ट्रिक हारी फोलो करना नमबर वान तो नमबर वान हाइडिंग प्लेस आपका मिल का ही यह इनि बहूत ही बैश्ट ट्रिक है मेरे लिए कि में फॉलो कर रहा हूँ अभी के टाम पर ट्रिक एन मुझको यहां पर भीट्री दे रहा है मील टो मैं क्या करता हूआ जल्दी से आता हो और यहां पर अपलो को यह डिखो या नजगा पर आना ठाला चाह कि क्योंकि 관련 कर कर तो यहां पर आपको सारा मिल जाता है कि कैबोल सकतो का इस एक स्ट्रक्चर है जिससे आप लोग फाइदा उठा सकते हो बहुत सरे प्लेट आपको पता रहे हैं यह से ट्रक का भी पीछे कैम करता है और अगर आपका टीमेट थर्ड पार्टी करना चाहते हैं आपका टीमेट क कर यहां सकते हैं